Jai_Hind दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Indian Army में निकली एक और भर्ती के बारे में। तो दोस्तों इस समय हम हैं Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर मैं आपके लिए इस भर्ती से रिलेटेड ए टू जेड जानकारी देने वाला हूं। लेकिन दोस्तों video शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर Indian Army की भर्ती से रिलेटेड या फिर किसी भी डिफेंस की भर्ती से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले मिलती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये भर्ती कौन से एआरओ के लिए है, कौन से स्टेट के लिए है और इस भर्ती में कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के जो बच्चे होंगे वो अप्लाई कर पाएंगे, हम आपको सब कुछ बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि यहाँ पर दोस्तों जो भर्ती निकली है वो कौन-कौन सी ट्रेड के लिए निकली हुई है। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी, इसके लिए आपको एज लिमिट साढ़े सत्रह से इक्कीस साल और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होना जरूरी है। हाइट आपकी दोस्तों 169 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद में इस भर्ती को देखने के लिए आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो 45% मार्क्स होना चाहिए आपके क्लास टेंथ में और किसी भी सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर सोल्जर टेक्निकल की। तो सोल्जर टेक्निकल की भर्ती देखने के लिए आपको जो एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से तेईस साल है। यहाँ पर जीडी की अपेक्षा दो साल का आपको एक्स्ट्रा एज लिमिट दी जा रही है और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होना अनिवार्य है। इस भर्ती में भर्ती होने के लिए आपको दोस्तों अप्लाई करने के लिए 169 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और जो चेस्ट की रिक्वायरमेंट है यहाँ पे उसके लिए आपको 77 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए दोस्तों कहने का मतलब मेरा ये है कि सोल्जर टेक्निकल की भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपके लिए ten plus two with physics, chemistry, math और इंग्लिश से पास होना चाहिए। 50% मार्क्स से आपके अबव होने चाहिए और 40% मार्क्स से कम आपके नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट भर्ती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सी ट्रेड के लिए। ये जो भर्ती है दोस्तों वो सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की ट्रेड के लिए है और यहाँ पर आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए और 169 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और इस भर्ती में भी अप्लाई करने को आपके लिए टेन प्लस टू पास होना चाहिए। आपके पास में सब्जेक्ट होने चाहिए physics, chemistry, biology and English, ये चार सब्जेक्ट अनिवार्य होंगे। किसी भी सब्जेक्ट में आपके 40% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और ओवरऑल परसेंटेज आपकी 50% होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे सोल्जर क्लर्क्स की। तो सोल्जर क्लर्क्स की भर्ती देखने के लिए आपको आपकी एज लिमिट है जो साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ और एक सौ बासठ सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों वो आपकी टेन प्लस टू पास होना चाहिए विच और आपके जो ओवरऑल परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि यहाँ पर जो भर्ती है वो केवल soldier GD, technical, nursing assistant और क्लर्क्स के लिए है। लेकिन दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसी एआरओ के लिए दूसरे भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो भी अप्लाई अपडेट किया गया है। उसमें दोस्तों यहाँ पे क्लर्क्स की भी भर्ती निकली, वो सॉरी ट्रेड्समैन की भी भर्ती निकली हुई है। तो आप देख सकते हैं, इसको भी मैं आपको आपके सामने ही डाउनलोड करके दिखा दे रहा हूँ। इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से ये अभी तक डाउनलोड नहीं हो रहा है। एक बार फिर से करके देखते हैं। तो दोस्तों ये अभी डाउनलोड नहीं हो रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं यहाँ पर ट्रेड्समैन की भी भर्ती निकली हुई है। तो चलिए दोस्तों अब आपको बता दूं ये जो भर्ती है इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो हैं दोस्तों वो 20 दिसंबर 2020 से और 2 फरवरी 2021 के बीच में आप कर सकते हैं। डेट को एक बार फिर से देख लें, बीस फरवरी दो सॉरी बीस दिसंबर 2020 से 2 फरवरी 2021 तक आप इस भर्ती में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और ये जो भर्ती है दोस्तों वो एआरओ गया की तरफ से निकाली गई है, जिसके अंतर्गत दोस्तों अरवाल, उसके बाद में औरंगाबाद, उसके बाद में गया, उसके बाद में जमुई, जहानाबाद, कामोर, उसके बाद में लखीसराय, उसके बाद में नालंदा और नवादा और रोहतास एंड शेखपुरा। ठीक है, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनके जो युवा होंगे इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों आपके जो एग्जैक्ट डेट और लोकेशन है वो अभी तक नहीं बताई गई है। तो जैसे ही एग्जैक्ट डेट एंड लोकेशन आएगी वो आपके लिए हमारे चैनल पर वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। ठीक है, अभी दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस भर्ती में अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो आपके लिए जो फिजिकल रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होगी वो क्या होगी। वैसे तो आप सभी को पता है कि Indian Army में 1.6 किलोमीटर की रनिंग, बीम, 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस होता है, लेकिन जिनके लिए नहीं पता है उनको मैं डिटेल में बता देता हूँ कि दोस्तों अगर आप 1.6 किलोमीटर की रनिंग को 5 मिनट 30 सेकंड के अंदर पास करते हैं तो आपके लिए 60 मार्क्स दिए जाते हैं। और अगर आप 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक ये रेस को अगर पास करते हैं तो आपको 48 मार्क्स दिए जाते हैं। और अगर आप 10 चिनअप्स लगाते हैं तो आपको 40 मार्क्स, 9 लगाते हैं तो 33, 8 में 27, 7 में 21 और 6 चिनअप्स लगाएंगे तो आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे।
उसके बाद में दोस्तों नीड टू क्वालिफाई, ये जो है वो आपको जिगजैग बैलेंस और नाइन फीट डिच, ये जो दोनों इवेंट होंगे इसमें आपके लिए ओनली क्वालिफाई करना होता है। इसके लिए दोस्तों आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी इस भर्ती की जानकारी जो कि मैंने आपके लिए बिल्कुल ए टू जेड बता दिया है। और अगर आपके लिए कोई भी शक या सवाल हो तो आप मुझसे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स का प्रोविजन दिया गया है, ठीक है, तो वो भी अगर आप कहें तो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप दोस्तों son of serviceman, ex serviceman, war widows या फिर विडोज ऑफ एक्स सर्विसमैन हैं तो आपके लिए हाइट में दो सेंटीमीटर की छूट और चेस्ट में एक सेंटीमीटर की और वेट में आपके लिए दो केजी की छूट दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आप adopted son oblique son in law of a war widows हैं तो आपके लिए हाइट में दो सेंटीमीटर की छूट, चेस्ट में एक सेंटीमीटर की और वेट में आपको दो सेंटीमीटर की छूट दी जाएगी। उसके बाद में दोस्तों आप आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन हैं नेशनल या फिर इंटरनेशनल या फिर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल के, तो आपके लिए, और इसमें आपने फर्स्ट या second position in last two years में हासिल की है, तो आपके लिए हाइट में दो सेंटीमीटर, चेस्ट में तीन सेंटीमीटर और वेट में पाँच सेंटीमीटर की छूट आपके लिए दी जाएगी, ठीक है। तो ये है दोस्तों एक्स्ट्रा प्रोविजन जो कि कुछ सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के लिए दिया जाता है। तो अगर आप इसमें से किसी से भी संबंधित हैं तो आप इस भर्ती में छूट के हकदार जरूर होंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर हमारी आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल आपके लिए Indian Army से संबंधित कोई भी वैकेंसीज होती है तो उसकी जो है वो बिल्कुल एग्जैक्ट करेक्ट जानकारी हम आपके लिए देते हैं। दोस्तों हम आपके लिए डेली ही वीडियो अपलोड करते हैं जिसमें दोस्तों हम आपके लिए जनरल नॉलेज के साथ साथ भर्ती की वीडियो भी प्रोवाइड कराते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, Jai_Hind, जय भारत।